सभी यूट्यूबर्स क्या चाहते हैं? सब्सक्राइबर ज़्यादा हों, व्यूज़ ज़्यादा हों, हमारा जो वॉच टाइम है वो जल्दी से जल्दी इंक्रीज़ होता रहे ताकि हम YouTube पे जल्द से जल्द ग्रो करें। वो सारी बातों पे ध्यान देते हैं, कैसे वॉच टाइम को बढ़ाएं, कैसे व्यूज़ लाएं, कैसे हम अपने सब्सक्राइबर बढ़ाएं। लेकिन मेरा कहना ये है, और YouTube पे बहुत सी इस टॉपिक पे वीडियोस भी हैं, लेकिन मेरा कहना ये है कि आपको अपने कंटेंट पे ध्यान देना चाहिए, आपको अपनी वीडियो क्वालिटी पे ध्यान देना चाहिए। आप जो वीडियो बना रहे हो उसको बेटर करने की कोशिश करो, वीडियो क्वालिटी बेटर करने की कोशिश करो। लेकिन आजकल नए नए यूट्यूबर्स, जैसे मैं भी था, लेकिन धीरे धीरे मैं मेहनत कर रहा हूँ अपने कंटेंट पे, अपने वीडियो की क्वालिटी पे, इन सब चीज़ों पे ध्यान दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा जो वीडियो है वो नए यूट्यूबर्स के लिए है। मैं उनको एक संदेश देना चाहता हूँ और कुछ दिखाना चाहता हूँ जिससे हो सकता है ये वीडियो मेरा देख के वो मोटिवेट हों और इतनी जल्दी हार ना माने। तो फ्रेंड्स, आइए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। Hello friends, मैं Masood Mehdi Rizvi, आपका दोस्त। आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel TM Tech. Friends, आज किसी टॉपिक पे वीडियो नहीं बना रहा हूं। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि जब मैंने अपने YouTube पे फर्स्ट video अपनी अपलोड की थी तो वो मैं कैसे बोलता था और मेरी वीडियो की क्वालिटी क्या थी। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कि जो मेरा फर्स्ट video YouTube पर अपलोड किया मैंने वो कैसा था। और उसका दिखाने का मकसद मेरा यही है कि जो नए नए यूट्यूबर्स हैं वो बहुत जल्दी हार मान जाते हैं और अपने चैनल पे काम करना बंद कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए दिखाते हैं जब मैंने अपना फर्स्ट वीडियो शूट किया और उसको अपलोड किया तो मैं कैसे बोलता था, वीडियो की क्वालिटी क्या थी और आज क्या है, तो आप मुझे फ़र्क बताइएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं वो वीडियो जो मैंने फर्स्ट अपलोड किया YouTube पर।
Hello, my name is Masood Mehdi Rizvi और मैं एसी टेक्नीशियन हूँ। आज ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आ, हमारे पास मेरे फ्रेंड सर्किल में जितने भी लोग एसी का काम करते हैं उनकी मेरे पास बहुत सी इस चीज़ को लेके कॉल्स आ रही हैं कि कंप्रेसर ट्रिपिंग की प्रॉब्लम को लेके। एसी का कंप्रेसर जो ट्रिप कर रहा है उसकी वजह क्या है, प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी, तो हम आज उसी के बारे में डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे कि अपने दोस्तों को जवाब दे सकें और उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें।
तो हम बात करेंगे सबसे पहले कि कंप्रेसर ट्रिप क्यों हो रहा है। पहली चीज़ तो ये ध्यान में रख के चलेंगे कि हमारे जो।
तो फ्रेंड्स, आप लोग ने देखा कि मैंने जो अपना फर्स्ट वीडियो YouTube पे अपलोड किया था वो मैं कैसे बोलता था और आज कैसे बोल रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, जितने भी नए यूट्यूबर्स हैं उनको इस वीडियो से मैं एक संदेश देना चाहता हूं और उनको बताना चाहता हूं कि आप अपनी वीडियो पे ध्यान दें। आप सब्सक्राइबर, वॉच टाइम, व्यूज़ कैसे बढ़ेंगे, इन सब की टेंशन ना लें।
अपनी मेहनत करें।
वीडियो क्वालिटी पे ध्यान दें, जो आप कंटेंट बना रहे हैं वो अच्छा करें ताकि जो भी आपके सब्सक्राइबर हैं या जो आपके चैनल से जुड़ें उनको वहाँ से आपके चैनल से कुछ हासिल हो। आप इन सब चक्करों में ना पड़ें कि वॉच टाइम कैसे बढ़ेगा, व्यूज़ कैसे बढ़ेंगे, सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ेंगे। मेरा मानना यह है फ्रेंड्स, बहुत से ऐसे लोग मैंने देखे हैं, मेरा एक दोस्त भी है, उसका भी यूट्यूब चैनल था, उसने कुछ दिन चलाया लेकिन व्यूज़ और सब्सक्राइबर और वॉच टाइम नहीं बढ़ा, लेकिन उसने और फिर धीरे धीरे उसने अपने चैनल को बंद कर दिया। तो फ्रेंड्स, ये मेरा वीडियो इसीलिए है, जितने भी यूट्यूबर्स हैं वो कोशिश करते रहें, हार मत माने, एक ना एक दिन ज़रूर कामयाब होंगे। आपको अपने कंटेंट पे ध्यान देना चाहिए, आपको अपनी वीडियो क्वालिटी, एडिटिंग, आवाज़, वॉइस, इन सब चीज़ों पे आपको ध्यान देना है। आप इन सब चक्करों में ना पड़ें कि आप वॉच टाइम कैसे बढ़ाएं, व्यूज़ नहीं आ रहे हैं मेरे वीडियो पे तो 10-20 व्यूज़ आते हैं, वॉच टाइम नहीं बढ़ रहा है, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं। जब आपका कंटेंट अच्छा होगा, जब आपकी वीडियो क्वालिटी अच्छी होगी तो सब्सक्राइबर, व्यूज़ और वॉच टाइम आपको ऑटोमेटिकली मिलता रहेगा। तो मेरी सबसे यही राय है, जितने भी छोटे भाई हैं मेरे, नए यूट्यूबर्स हैं, मेरी यही राय है, मेरा यही सुझाव है कि आप अपने कंटेंट पे ध्यान दें, अपनी वीडियो क्वालिटी पे ध्यान दें और एक ना एक दिन ज़रूर आप कामयाब होंगे। आपने भी देखा कि मैं जब मेरा फर्स्ट वीडियो आपने देखा मैंने किस तरह मैं बोलता था और आज किस तरह बोल रहा हूँ। मैं भी अभी बहुत परफेक्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ। तो यही कोशिश हमको कामयाब करेगी। मेरी दुआ है आप लोग भी कोशिश जारी रखिए, एक ना एक दिन आप ज़रूर कामयाब होंगे। और जब कामयाब होंगे तो मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा, क्योंकि मैंने बहुत सी वीडियोस देखा जिसमें लोग इस बात से लेकर परेशान हैं और मेरा जो दोस्त था उसने भी अपने चैनल को इसी वजह से बंद कर दिया कि व्यूज़ वगैरह नहीं मिल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये एक छोटा सा वीडियो था जो मैंने यूट्यूबर्स के लिए, जो हमारे छोटे भाई हैं उनके लिए बनाया। वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, लोगों में शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो लोग मेरे चैनल पे नए, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबा लें, क्योंकि मैं इस अपने चैनल पे TM Tech पे टेक्निकल वीडियोस होम अप्लायंसेस से रिलेटेड लाता रहता हूं। फिर मिलेंगे किसी टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.